मसूम फतेवे को बचाना है जी हाँ अब भी करीब 92 घंटे से ज्यादा का समय हो जाने के बाद भी मसूम फतेवी यहां पर उसे निकालने के प्रयास लगातार जा रही है लेकिन फिलाल सारा देश स्वक्त एक और जहां दुआए कर रहा है वहीं इसे के साथ सवाल भी प्रशासन की कारेपडाली पर उठ रहे हैं कि अब तक मासूम को बाहर की निकाला गया और तस्वीर देखिए इस तस्वीर में देख सकते हैं आपकी जो रेस्क्यू ऑपरेशन है वो लगातार जा रही है गुरुवार शाम से यह रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है लेकिन अब तक भी काम्याबी हात नहीं लगी है दिन हो चाहे रात हो दिन रात देख कर सेना के जवान डेरा से जुड़े हुए लोग आर्मी की टीमें पुलिस और प्रश्वासन मौके पर मुस्तैद है और मासूम फत्रवीर को बाहर निकालने के प्रयास की कवायदें लंग भी खो दी गई थी जिसमें जाकर जवानों की टुकडी मासूम फत्रवीर को बाहर लेकर आती लेकिन उसकी दिशा जो खुदाई थी वो गलत दिशा में गई उसके वजह से मासूम तक पहुंचने में टीमें असफल रही लेकिन अब एक बार दोबारा रविवार दे वो दिशा ते कि यही किस दिशा में जाकर फत्रवीर तक पहुंचा जा सकता है और एक बार फिर रस्क्यो उपरेशन को तढ़के शुरू किया गया वहीं बता दे रहे इसकी ओपरेशन अब भी लगातार जा रही है वहीं बताईए ही जा रहा है कि जो टीमे हैं वो जल्दी फतेवेर तक पहुंच जाएगे हाला कि सबसे बड़ा एहम मुद्दा आज यह है कि आज फतेवेर का जनम दिन है जियां अपने माता पिता की इकलोती संतान आज अपने जिंदगी के दूसरे साल में तीसरे साल में प्रवेश कर रहे हैं और दो साल की पूरी हो चुकिए लेकिन फिलाल किसी ने नहीं सोचा था न उसके परिवार ने न देश ने न खुद फतेवीर ने कि वो अपने दूसरे जनम दिन पर रहे स्तर है जमीन से डेव सो फीट नीचे गेरे गढ़े में बोर्वेल में बेसुध पड़ा होगा गुरुवार शाम करीब चार बजे धोखे से इस बोर्वेल के गढ़े में फतेवीर गिरा और अब सोमवार का दिन हो चुका है लेकिन अब तक भी फतेवीर बाहर नहीं आ पाया पायप दे बिच डिक्या होया जड़ा स्यासी कंटे बेचों के नेगे परसासन बलो समासेवियां बलो तारमगर संगाखना बलो जड़े जातन जारी नेगे बिजेंदर सेंगला जी कौंगरस दे मंतरी ये जैजा लैन नी पोंचे हाड़े नाल जान देवना तो तर की लग होगी सिदी लोहे दी पाई सी उवी रोटेट दोबारा होके उस खिड़की नोव जेना लाइन कीता हुए काम में जा रही है और जल्दी की बच्चा रिट्रीव हो जोगो और सारियां मेडिकल फसिलिटीज एक बहुत वेल एक्विप्ट एम्बुलेंस जिदेश वेंटी सारी सुखूल थे हो अलड़ी त्यार है सिवल सर्जन साफ दी टीम औरेबल पूर अपने डॉक्टर दी त्यार है तांकि बच्चा रिट्रीव हों तो पाद एक मिंट पी बेच्ट करना पैना है और सबनों इहीं बेंती है कि हम पा सारे अर्दास करें कि फ्रतेवीर टीक हो है सी हर जगादे उपर स्पूलत वास्ते हर तानुत चुकने की काउड़ा है सर अपांग लगदा ने किते कमें रही है इना तैम ने कोई कमें नी है एक सो भी फुट पे बच्चे नों रुट्रीव करना सी मैनूली हो सब्सक्राइब कोई ऐसी चीज नहीं है जिदे नाल को पर किसी मशीन लेया उपरेशन हो साथा सी और लगातार दिन रात इस उपर काम होया है और इस तो जल्दी असी इस गलती वीप कौन साथा दे सी और अगर कि दे पाइप सिद्धा चले जाना और समेंट ना रुख दा लोह दा पाइप ना पना कि काल पाना पैंदा तो शेह अपरेशन आसी कालता का चीट सब्सक्राइब कोई जाल दिल जाल दिल जाल दिल कड़ा इन्ना समा हो गया नहीं कोई जडी पहला जिती रिते पहला है इंसिदेंट होने उथे हमेशा पच्ची तो लेके ती फुट तक बच्चे अनू बच्चे ग्रेस ही और उथे एंडी अपने अच्छी पिता सी एंडी रेफ दे मलाजवान भी अपने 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 अफसर सहबान दी इस कालू मन दे हैं कि ये बड़ा सब तो मोस्ट डिफिकल्ट ऑपरेशन है एंडी रेवास से तू रिट्रीव दे चाइल्डर वांट्विटी तो एस आनार मत्वां अपने अपने आप में क्योंकि इससे पहले भी कई बच्चे बोर्विल में गिरे हैं और सेना के एंडी राफ के प्रयासों से उन्हें बाहर निकाला गया है रिस्की ऑपरेशन उनका जल्द इससे कम समय में खत्म कर दिया गया है लेकर यह पूरा मामला अपने आप में जटल है चुकि कोई भी बच्चा आज से पहले इतनी ज़्यादा गहराई में जाकर नहीं गिरा देड़ सो फीट की गेराई पर मासूम फतेवीर फसा हुआ है जिसे बार निकालने के प्रयास किये जा रहे हैं चलिए अब आपको यह भी बताते हैं कि काबिनेट पंत्री गुर्प्रीट सिंग ने स्पूरे मामले में क्या कुछ कर देखो गल्ली है सरकार दा टोटल प्यान उतर है सारा प्रशाशन होते खड़ा है साड़े कैवन वजीर होते बैठे नहीं जो जो विखो एक उदर्दी खेड़ अरदास कर सकते हैं जो सरकारवलों सुभूलत देनी हैं ओते मुईया करों गया डीम सी आड़ प्रवंद किता गया पीजे आड़ किता गया लोकल सुरूर हॉस्पीट्स आड़ किता गया डॉक्टरां की टीम उत्थे खड़ी है टोटल मिशिनरी जो सरकार दिया उत्थे उत्थे मौक्य देख खड़ रहे हैं और यह देवच्छ जे कोई कहिए भी निले जो बच्चा नीचे गया है कैप्टन मिरंदर सिंग मुक्मंत्री बहुत चिंतत हैं और दास करिए जितनी सरकार की कोई भी जुम्यवरी है सरकार अपनी जुम्यवरी तो हर कोई यही चाहता है कि जल्द जल्द फत्यवीर बाहर आए और अपनी इस जंग को फत्य करें तो चलिए बापको सुनाते हैं कुछ कह रहे पाइप नू डिटेक्ट करके पाइप नू कट भी ले गया है उस चो मिट्टी भी कट लेई गई है तो होन ओ प्रोब पाके देख रहे ने बच्चेरी हाइट उत्ते थोड़ी जी हैगी सो ओनू चेक किता जा रहे है कि होन जड़ा विंड़ो तिन भाई दो दा बनाया उसी गा उनू तां चक के फिर उस लेवल ते फेर कट करके देखने ते कनफर्मेशन होन की भी बच्चे दा हैगा भी उत्थे प्रेजन्स नूँ कनफर्म किता जाओगा देखो एदे वीच ए प्रोसेस ता चली रहे है उन जड़ी फैमली नाल गल हुई है साड़ी एक गल होर निकल के आई है भी इसे एरिये दे पंदरा फीट रेडियस दे वेची चार बोर पाय होने तो सानू एक जरूर है थोड़ी जी शंका ओसे नूँ आओ अधे गंटे चे कनफर्म हो जुगा क्योंकि फ्रेम नूँ उत्ते चक के ओस दे पैरलल डिगिंग करके कनफर्म कर देंगे भी कोई बोर कोई होर ता नहीं सो इस चीज टे टाइम लग जाए जिकर ए बोर सेम निकले आ फे सब्सक्राइब जाए गया सब्सक्राइब करके फिर कट करके एक्चुली देखने भी ओधे प्रेजन्स है बच्चे दी या नहीं जी तुसी देखोगे एक सो भी फूट दी ओसी डेफ्ट दे वेचे अच्छा प्लस एक कई वारे भी पॉइंट आंदा है कि आर्मी दी प्रेजन्स या कोई हो टेक्निकल मशीन्री आर्मी दे नाल जड़े आर्मड इंजिनियर दे करणल उपल है उना दे नाल मेरी कनफर्म गल होई है जड़े नाने के भी जड़ी एक्सपर्टीज इत्थे अंडियार वलों किती जा रही है डैट इस दी बेस्ट्रेटजी कोई भी इदन दे स्पेशलाइज्ड एक्विप्मेंट आर्मी कोल नहीं है जड़ा इत्थे यूज़ करके उस प्रोसेस नो एक्सपडाइ इंजिनियर दे दो कमिशन्ट ओफिसर विद्धेर स्टाफ सारे आके देखे गए सिके देवर वेरी मुच एशॉर्ड की जड़ा करन्ट ऑपरेशन अंडर एंडियार एफंट सिविल अथोर्टीज चल रहे है डाट इस दे बेस्ट्रेजी ते उसे असी वर्क कर रहे है क्य देवेच असी दोनों ही पॉइंट चेक किते सीगे एक इन टरम्स ऑफ एक्विपमेंट दुझे इन टरम्स ऑफ एक्सपर्टीज दोना देवेच ओना ने क्या है ना आता आर्मी दे कोल कोई ऐस सच स्पेशलाइज एक्सपर्टीज थले जान देविच इस सच ऑप्रेशन ना ही कोई स्पेशलाइज एक्विपमेंट है पुरे पंजाब हर्याना रीजन देविच एंडियारेफ इस टेकनिकल फोर्स एंडियारेफ नू ट्रेन किता जान दा इसे कम लई जड़े साथे असिस्टेंट कमांडेंट वर्मा साथ पहले नू लीड कर रहे से गे उना ने पंजी दिन दा कोर्स भी स्पेशलाइज दिस से कमते किता है कि इना नू की किता है तो बोर्वेल में फसे हुए दो साल के मासूम फतेवीर को बचाने के लिए प्रियास के जा रहे हाला कि सवाल उठाए जा रहे थे कि एंडियारेफ अगरस मिशन में काम्याब नहीं हो पा है कि यह बेस्ट टेकनीक है बेस्ट एक्सपर्टाइज टीम है एंडियारेफ की जो इस ऑपरेशन को अंजाम दे रही है वहीं लगातार यह भी सवाल उठाए जा रहे है कि क्याप्टन अब तक पूरे मसले पर चुप क्यों है अब तक कोई बयान कोई प्रतिक्रिया क्यू सामने नहीं आई तो सरकार की चुपी अब लोगों के विरोध का कारण बन रही है तो अपने परिवार के एकलोते पुत्र फतेवीर के लिए परिवार भी लगातार अर्दास कर रहा है लगातार यही प्रार्थनाएं कर रहा है कि जल्द सजल्द मासूम सुरक्षत बहार आ सके वहीं जसतर है अभी टी सी सुनाम बता रहे थे कि इस बोर के कुछ मीटर की दूरी के दाइरे में ही कोचन्य बोर भी है तो वहीं फिलाल अंडरग्राउंड लेवल पर एक विंडो काट कर बच्चे की लोकेशन देखी जाएगी कि वह वहां मौजूद है लेकिन अगर वहां भी उस हाइट पर भी बच्चा मौजूद नहीं होता है तो अनिक किसी बोर में भी बच्चे की जाच की जाएगी करब में फिलाल अतना है लेकिन अपडेट्स के लिए लगातार बनी रहे आप लिविंग इडिया ने उसके साथ नमस्कार करदार में थाइगे लिए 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 लगातार बनी यहातार बनी जाएगी